संस्कृत पारत दी बहुत ही प्राचीन पाशा है, सब तो पहलना इस विच रिगवेद लिखे गया, उस्तों बाद साम वेद, यजुर वेद ते अथरव वेद लिखे गये, जिना दर अचना काल पैंट सो बीसी तों पंदरा सो बीसी दा है, इसनो सारिया पशामा दी जन्नी क्या जन्द है, कालीदास दी शकुंतला ते रिशी वेद व्यास दी महापारत ते बालमीक दी रमायन वी संस्कृत विच लिखे गये, हिंदु मात ती ये परम पाशा है, इसनो देवनागरी ते खेत्री लिपी विच वी लिखे जन्दा रिया है, पाशा, कालीदास, भाव बुटी संस्कृत दे महान लेख खान, जिनाने अमर रचनावा साहित दी चोड़ी पाईया, पान्दिनी नो संस्कृत दा पितामा क्या जन्द है, जिसने अश्ट्याइनादा ग्रंत लिखिया, आज जसी संस्कृत विच लिखे गे मशूर नाटकांदी गल्द करांगी, इ मैंवी उजैंदा वसनी खुंदा, ते मालवे दी किसे सुंदर मट्यार दी छब, ते ओदे नादी रंगली शूनल मेरी आत्मा सुहपन दे उच्चे अकाश विच उडारियां पही माल दी, शायद ओ मुट्यार अपनिया टेडियां पलकांदी छाँ उल्यों मेरी वल तक द मेरे नेडे अटकन दे भाने अपनी चुली दा परला जान बुझ के चंबेली दे बुटेच अडालें दी, ए सब कुझ किसे बीते समेदी सोनी ये याद है, समेदे बीतन दा मैनू दुखने पर काश उडारू पंचियां वांग उडगियांने समेदे खंबला स्वरगां द शकुंतला नाटक काली दास्ती रचना है, जो राजा विक्रमा जीदे समेदा जगत परसिद संस्क्रित कवी हुया है, एन्ने होर भी बड़े नाटक लिखी हन, जर्मन कवी गयटे ने शकुंतला दी उपमा वीच एक बड़ी सुन्दर कविता लिखी है, शकुंतला बड़ दर आज खोल वे, इंदर देवता ने उदे तप वीच विगन पॉन ली, अपने दरवार वीचों एक बड़ी ही सुन्दर अपच्छरा मेनका नो पृत्वी ते पिज जया, रिशी विश्वा मित्तर मेनका दे जाल वीच फस गया, ते उदा तप अधूरा रह गया, कुछ उस्थान नो छड़ के जंगल वीच चला गया, मेनका भी अपना काम पूरा करके इंदर फूरी नो वापस चली गई, ते उस लड़की नो पिछे एकल्या ही छड़ गई, और निक्की जी लड़की उस उजाड बन वीच एकल्ली ही रह गी, कोई उस विचारी नो पालन वाल नेसी, शायदो पुख्या ही मर जान दी, जे बन वीच रहन वले पंच्छी उस ते तर्स खाके उसनो ना पाल दी, इस तरह कुछ समा बीत गया, एक देन ओधरों रिशी दी, कनम लंगया, उस दी नजर इस लड़की ते पवी, ओ दी सुन्दर तान वेक के रिशी कलों ना गया ते ओस लड़की नू चुक के अपने आश्रम वीच लया आया, ओधन ना उसने शेकुंतला रखे, शेकुंतला जदो जदो जवान होई, ताओ आश्रम दे मैक दे फुल्ला वांग सुंदर निकली, ओधा कोमल स्रीद ते उच्चा लमा कद आश्रम दा शिंगार सी, ए पाजने उना दा क्याना मान लेया, ते अपने राथ तो उत्तर के आश्रम दे अंदर चला गया, ओ सारे दिन दी पाजनास कारण थका टुट्टा होया सी, इसले कुच चिर अराम करन लेई, ओ एक रुख थल्ले बैठ गया, एनने वीच कुझ लड़किया पानी दे कडे शकुंतला वी सी, अचानक एक पौरा शकुंतला दे सिर्कलों लंगया, शकुंतला ने कबराकियोंनों हाथ नाल उड़ाउन दी कोशिश किती, पर ओ ऐसा टीर सी, कि ओधे सिर्टे ही पहुंदा रहा, ओधे नाल दिया लड़कियां भी डरपोक सन, शकुंतला दे सिर्टों पौरे नो डान ली, कोई भी अगे न वदी, एस सब कुझ राजा दुशेंत वेख के मुस्करा रहा सी, कि पौरे तो सब लड़कियां किमे कबराईयां हुए हन, उन्हें चटपट अगे वद के उस शरारती पौरे नो उथो नसा दिता, सारिया लड़कियां इस शोनी फब वले बंके जवान नो वेख के पहलों तक कुझ ठठंबर गियां, पर फेर अपने आश्रम विच एक अजनबी नो वेख के सारियां ने पर नाम किता, ते राजे नो आश्रम विच ठैरन ले बेंती किती, जो राजे ने बड़ी खुशी नाल परवान कर ले, पर राजे दी नजर सारा दिन शकुंतला दे सुंदर चेरे ते ही ठीकी रही, शकुंतला वी राजे दी सुंदर नो हार नो वेख अंदरों अंदर ओ देवल खिची गई, दुशेंत ने अपनी मुंदरी लाके शकुंतला दी उंगल ते पादिती, सारियां लड़कियां ने बड़ी दिल् मुंदरी नू वेख्या उस्ते दुशयंत दा ना उक्रिया होया सी। ए वेख्यों बड़े सतकार नाल एक पास से खड़ो गियां दुशयंत उस देश दा राजा सी। वो अपने शाही मैं माननू बेंती किती कि जिनाचिर चाहे वो आश्रम विच ठैरे दुशयंत नू इस त सन करन दिन दे। ए चंगा मौका सी कि राजा दुशयंत ओथे कुछ ठैर के इना राक्षान नास करे क्योंकि एक राजे दा ए वड़ा फर्ज है कि अपनी परजा नू जुलमते तकलीफां तो बचाए। राजा दुशयंत ने थोड़े दिना विच नेड़े तेड़े दे स सारे राक्षान बड़ी बहादरी नाल मार मुकाया। सारे आश्रम निवासी उसता जस गौंदे रंदे सन क्योंकि उना द जीवन हुन बड़ा सुखाला हुगया सी। ओधरोदा श्कुंतला नल प्यार दिनो दिन होर डुंगा हुंदा गया। श्कुंतला वी ओदे नाल प अस्तनापूर जाना सी क्योंकि कई राज सी कम रुकी होये सन। ओधे मंतरी बड़ी बेसबरी नाल ओधी उडीक खरे सन। बड़े उदास दिल नाल राजा दुश्यांत ने वापस जानली आग्या लेई कि श्कुंतला नो ए जकीन दवाया क्यों छेती ही वेल कड़के अफस मुड़ी तम वे छोड़े कर्म ओधा दिल पर राया उस समय ओ सदा राजा दुश्यांत दी याद विच दुबी रेंदी एक वारी रिशी दुर्वाशा जात्रा करदा होया आश्रम विच आया श्कुंतला राजे दुश्यांत दी याद विच मगन सी उसने दुर्व श्कुंतला बड़ी कबराई ते पजी पजी अपनिया सहलियां को लगई ते उन्हानों सारी गल दसी ओवी सराप बड़े सुनके बड़ियां दुखी होईया ओधी सहली प्रीम अमवदा जड़ी मिठ बोलडी सी ते जिस नाल दुर्वाशा बड़ा खुच सी रिशी दे च दूर हो जावेगा परिया मवदा चट श्कुंतला ने खुश खबरी सुनान ली गई ज़द श्कुंतला ने एह सुनया ता उदे चेरे ते फिर खुशी दी लैर दौड़ गई और कैन लगी मेरे कोल मेरे पती दी मुंदरी है ये मैं सामके रखाई काफी समा बीत गया नहीं उदे वरनों कोई पता पीजिया इन्ही दिनी जात श्कुंतला अपने पती दियो डीक वीच रेंदी सी उन्नों बच्चे दे जनम दी आस होई उन्हें एक अल रिशी कनव अगे किती उन्हें आगया दिती कि श्कुंतला नुराजा दुशंत का उलपुंच आया क्योंकि ओदे बच्चे नुर जनम बारे पता होना जरूरी है रिशी कनव ने श्कुंतला नुराजा दुशंत पास जान ले विदा किता ओदे नाली का आश्रम दी तपस्वनी जिसना ना गौत्मी सी ते श्कुंतला दिया होर सखिया पेजिया पैंडा बड़ा लम्मा सी इसलियो सब रा विच गंगा दे किनारी एक था अराम करन ले फैर गे उथे एक मंदर सी जिस विच उना ने पूजा पाठ ते शनान किता नहोंद्या नहोंद्या शुकुंतला दी उंगलतों राजा दुश्यंत दी मुद्री नदी विच डिग पई पर उन्नु इस बारे प मिलना चांदे हां करनम दा नाम सुन्दे ही उन्ना नु अंदर आंदी अग्या मिल गई शुकुंतला कुंड कड़ी अपने दिल विच कई आसा लोई शर्मांदी होई सहेलिया समेत पती दे सामने जा हाजर होई राजा दुश्यंत ने उन्ना वल बड़ी रुखी तरह आए तहा नु याद होना है जो तुसी आश्रम विच कुछी ठहरे सो ता तुसी एदे नाल व्या किता सी राजा दुश्यंत ने किरना नाल उतर दिता मेरा इस नाल व्या मैता इसनो वेख्या तक ने गौतमी ने शुकुंतला नो अख्या वेटी कुंड चुकला महराज ते नु दुर्वाशा रिशी दे स्रापता ख्याल आया ता उदा चेरा खिड गया उन्हें मन विच क्या मैं हुने मुंदरी विखाके राजे नु सारी गल याद करूंदी हैं ऐस सोचके उन्हें अपना हथ अगां वदाया पर अफसूस मुंदरी उंगल विच नहीं सी उदु तहा नु शायद याद होना है असी दोवें एक दिन चंबेली दी फुलवाडी कोल बैठे सां तुसी पानी पीन लगे सो जदो मेरा प्यारा हिरनो थे आप होंचया तुसी उन्हें पीन ले पानी दिता सी परो डर के परे हट गया सी ते जदो मैं उन्हें अपने हाथ नल प खड़े होनों जी नहीं सी करदा उससे वे ओधी मा मैंकानों ओधी दुरुद्दशा ते बड़ा तरसाया ते वो विदे उत्मता दा रूपता अरण करके उन्हों उत्हों चुक्के ले गई ते मुर्कनव रिशी दे आश्रम वीचे छड़ाई कुछ साल लंगे पर राजा दुशयंत दे सामने एक माच्छी नु फड़ के लियांदा गया ए माच्छी गंगा दे किनारे रेंदा सी ओ बजार वीच सोने दे मुंदरी वेच रहा सी जिसोते दुशयंत दा ना उक्रे होया सी विचारा माच्छी बड़ा कबराया होया सी ते टुटे फुटे शब्दा विच अपनी सारी गल सुना रहा सी उन्नी आख्या दो दिन होए मैं एक वड़ी सारी मच्छी गंगा नदी तो फड़ी सी जुद मैंनू कट्या ता उस विच्चों ए मुंदरी निकली है मैं अनपणा मैंनू की पताय इसते की लिख्या होया है मैं हस्तना पूरे नू वेचन आया सा राजा ने मुंदरी लेली एक दम ओधी पुराणी याद ताजी होगी शकुंतला आश्रम विच अते उस विच मैंकरी चंबेली दी फुलवाडी सामनेयों एक सुंदर द्रिश्वां आग खड़े हुए उदा चेरा लाल हो गया जदोनू याद आया कि कितनी कठोरत ते बेतर सी नालों ने शकुंतला नू दरबार विचों कट दिता सी। राजा ने हुकम दिता कि उस माच्छी नू फोरण छड़ दिता जावे क्योंकि ओधा कोई कसूर नी उनने सगों ए मुंदरी लेा के बड़ी पारी सेवा किती है। दुशंत ने माच्छी नू मुंद पाख्या ओ मेनका दी लड़की सी ते मेनका जरूर उनों वापस इंदर खुरी ले गई हुनी है। ए सोच के ओ हस्तनापूर विच ही रया परशकुंतला दी याद उनों बड़ा स्तांदी सी तिराद दीनों उससे याद विच ही दुबा रेंदा सी। एक दिन इंदर दे द खुशी मिली कि चरो इस नाल कुछी रोधा त्यान दुझे पासे वाल लगा रहेगा। उन्ने अपना रथ संजो कमान ते तीर ले उनली हुकम दिता ते मातली नाल जंगल वाल तुर्पया। इंदर देवता ने मेनका दे कहां ते मातली नों देश दिता सी क्यों दुशयं नाल प्रित्वी थे वापस पेजिया। उन्ना दा राथ बन वीच कन्नव रिशी दे आश्रम दे कोल जा रुक्या। राजा राथ नो उत्रया ते जदो थोड़ा अगा गया तो उन्ने कोई छे कुछ साल दे एक छोटा जया लड़का विख्या जेरा बबबर शेर दे बच केवल वेख्याता उदे मन वीच प्यार दीक लेर उठी उन्नु पूरा विश्वास हो गया कि जरूर ओधा अपना ही लड़का है साचमच ओ है उससे दाही लड़का सी ओ राजकमार परत सी जिसनों शिकुंतला ने कन्नव रिशी दे आश्रम वीच जनम देता सी राजा श्कुंतला अचानक ओद्रों दी लंगी दुख नालो दे मूँते दुंगी ओदासी च्छाई होई सी रोन तो उन करके ओधियां अख्खां दी चमक भी कुछ कट हो गई सी पर फेर वी ओधि सुंदरता विच कोई फरक नहीं सी प्यार राजकमार ने श्कुंतला नों हो थ पच्छाने पर राजा अपनी प्यारी श्कुंतला नों वेखने आही उधे प्यारांते डिग प्या ते कैन लगा श्कुंतला मैंनू खिमा कर मैं थो पुल हो गई सी हुन मैंनू पताए कि तू मेरी पतनी है श्कुंतला दियां अख्खां पा रहियां उनने क्या तो हड़े हाथ वीचे मेरी मुंदरी पई होई है ए तोहड़े कोल किमें आई इसते दुश्यंत ने शकुंतला नो अखीर तक सारी वारता सुनाई ते उनने ओ मुंदरी लाके शकुंतला नो दे दिती पर शकुंतला ने आखे नहीं मेरा इसते प्रोसा नी रिया एह इकवार मिथों मेरी उंगलतों डिग पेई सी एफ फिर डिग सक दिये हो सक दै तुसी मैंनों फिर पूल जाओ तुसी इसनों अपने पास ही रखो इसनाल मेरी तस्वीर सदा तुहड़े दिल वेचे रहेगी दुश्यांत ने उसे तना किता फिर कदे वी ओर ने ओदे दिल वेचों अपनी बना विच पली सुन्दर पतनी दा डूंगा प्यार ना गया उश्कुंतला ती राजकमार दुखानू हस्तना पूरला गया राजकमार परत एक बड़ा सूर बीर ते अपने पितात अविवद त को दानी क्ले